हेलो, आदाब, नमस्कार, सत श्री अकाल, प्रणाम। शीबा आप ही की थोड़ी सी दीवानी सी मस्तानी सी आप सभी का तहे दिल से इस्तकबाल करती है आप ही के फेवरेट प्रोग्राम dil se में, जिसमें होता है दिल से दिल का राब्ता, कई बातों का खुलासा। वेल, आज सैटरडे है और सैटरडे स्पेशल में किसी न किसी चहीते को हम आपसे रूबरू कराते हैं। और आज के सैटरडे स्पेशल में हमारे साथ कौन रहेंगे? बजा होगा, अच्छा होगा अगर हम उनका तारुफ, उनका इंट्रोडक्शन कुछ म्यूजिकल अंदाज में ही दे। <laughs> आपको पता है, इनका संगीत सुनकर मन बहकने लगता है। इनका संगीत सुनकर हमें याद आती है जब we met के उन पलों की जो हमारे बहुत करीब थे। ये सिकंदर है मौसीकी के, बहुत ही मेलोडियस संगीत है इनका। He is none other than हमारे हिंदुस्तानी सिनेमा के, म्यूजिक इंडस्ट्री के बहुत ही बेहतरीन music director and singer none other than Sandesh Shandilya. इस वक्त हमारे साथ dil se सैटरडे स्पेशल में है। इनके साथ बहुत सारी बातें हमें करनी है। सबसे पहले इन्हें हाय हेलो तो कर लें। हेलो sandesh जी, हाय,
नमस्कार, हाय हाय, कैसे हैं आप?
नमस्कार, कैसे हैं आप sandesh जी?
Thank you very much.
आप आप कितने सोबर है, इतने सोबर, ऐसा लगता है कि इतना सोबर इंसान, इतनी मासूम सी शक्ल, इतने बेहतरीन, इतना मेलोडियस, इतना धमाकेदार संगीत कैसे दे सकता है। थोड़े इंट्रोवर्ट लगते हैं आप चेहरे से, लेकिन आपका music, my God, who can forget Suraj Hua Madham, oh oh you are my Sonia, who can forget Piya Basanti, who can forget Yaara Rab from the film Socha Na Tha. मतलब your films are like my God, क्या जबरदस्त संगीतकार है। आपको uh, कई लोगों ने बोला है कि आप बहुत इंट्रोवर्ट है,
Thank नहीं, मैं शायद थोड़ा हूँ, अ, थोड़ा I I don't know.
छुपे रुस्तम है आप, आप आपका काम बोलता है बस।
Thank you so much आपकी तारीफों के लिए। अ,
देखिए, आप बहुत कम इंटरव्यूज देते हैं और आपने हमेशा कहा भी है कि म्यूज़िक के बारे में बातें करने से बेहतर है अगर म्यूज़िक पे ज़्यादा काम किया जाए, लेकिन मैं आपको छोड़ने वाली नहीं हूँ, <laughs> आपसे काफ़ी कुछ जानने वाली हूँ। देखिए, आपका इतना ज़बरदस्त संगीत है, लेकिन आपने कभी भी ये नहीं कहा कि भाई मैं इतना ज़बरदस्त संगीतकार हूँ या इतना अच्छा म्यूज़िक देता हूँ। सो आप हमेशा लाइमलाइट से थोड़ा दूर रहे, राइट? सो हाँ, तो अगर हम आपकी शुरुआत की बात करें, चूंकि आप आगरा में जन्मे थे और हमने ये सुना है कि संगीत का शौक खाली था आपको, आप संगीतकार नहीं बनना चाहते थे।
जी।
ये संगीतकार बनने का या गायक बनने का कीड़ा कब पनपा था? तब पनपा था जब आप इंजीनियरिंग कर रहे थे? क्या कहानी है इसकी?
मैं बचपन से म्यूजिक मुझे बहुत पसंद था और
हम्म
मेरे फादर चाहते थे मैं इंजीनियर बनूं, जैसे बहुत सारे लोगों के साथ ऐसा हुआ है पहले।
हम्म
तो जब मैं इंजीनियरिंग करने गया तो घर से जब दूर गया तब थोड़ा कॉन्फिडेंस आया कि नहीं, जो मैं कर सकता हूँ वो मुझे करना चाहिए।
हम्म
फिर मैंने पापा को रिक्वेस्ट किया कि मुझे म्यूजिक ही करना है, मुझे प्लीज इसमें जाने दें। एंड मुझे अभी लगता है क्योंकि अभी मैं खुद एक फादर हूँ, तो उस वक्त उन्होंने मुझे ये परमिशन दी कि ठीक है तुम अपनी, मतलब मैंने उनको बोला मैं जब तक इंजीनियरिंग कंप्लीट करूंगा चार पांच साल लगेंगे, तब तक मुझे लगता है वक्त बहुत निकल जाएगा।
हाँ।
उन्होंने परमिशन कैसी दी आज तक मैं सोचता हूँ, शायद फर्स्ट ईयर के बाद ही मैंने छोड़ दिया अपना अपनी पढ़ाई।
अच्छा, मतलब इंजीनियरिंग पूरी कंप्लीट की ही नहीं आप।
और जी, नहीं, मैंने नहीं की।
<laughs> लेकिन आपके पापा को मानना पड़ेगा कि उन्होंने आपको परमिशन दी।
उसके बाद मैंने म्यूजिक,
हाँ ठीक है बेटा, जाओ जी लो अपनी जिंदगी।
हाँ जी, मेरे पा, पापा <laughs>
<laughs> पापा की भी मंजूरी मिल गई और फिर आप मुंबई चले आए। तो मुंबई में आपने बहुत सारे बेहतरीन एल्बम्स भी किए। क्या शुरुआत में थोड़ा दिक्कतों का सामना करना पड़ा, किन से मिलना पड़ा? क्योंकि आपके जो गुरु रहे वो सुल्तान खान साहब रहे, राइट, जिन्हें आपने अपनी कई गानों में उनकी आवाज़ को आपने यूज़ किया, इस्तेमाल किया। पिया बसंती, वो जो पहला आपका हिट रहा दो हज़ार एक में, पिया बसंती तक पहुंचते पहुंचते I love you, उसकी क्या कहानी है?
जी जी एल्बम
उसके बाद पिया बसंती तक क्या से रहा सिलसिला?
उदित नारायण जी का एल्बम था और विंग्स म्यूजिक कंपनी थी। उन्होंने मुझे कहा कि आप कंपोज कीजिए। उनको मेरी कुछ धुनें पसंद आई थी तो उन्होंने मुझे जॉब ऑफर किया कर, काम करने के लिए।
हम्म
तो वो उस, उस एल्बम का नाम I love you था और उसका एक गाना, उसका एक जो मेन गाना था वो काफी लोगों को पसंद आया।
हम्म
उसके बाद मुझे उदित नारायण जी ने कहा कि आप जाइए राजश्री प्रोडक्शन में जाके मिलिए और वहाँ जो राज बाबू हैं हमारे सूरज जी के फादर, तो उनको ये बहुत पसंद है, तो उनसे आप जाके मिलें।
हम्म हम्म हम्म
तो राज बाबू हमारे इंडस्ट्री के एक ऐसे पिलर हैं जिन्होंने बहुत सारे नायक नायिकाओं को, गायकों को, संगीतकारों को ब्रेक दिया है।
जी।
लिस्ट अनगिनत लिस्ट है।
हम्म
तो उनके पास मैं मिलने गया और उन्होंने बहुत प्यार से आ, आ, मेरे से बात की और मुझे अपने बैग में से वो एल्बम निकाल के दिखाया, बोले देखो ये मेरे बैग में है तुम्हारा एल्बम।
हम्म
फिर आ, उन्होंने मुझे कहा, आ, उनके आ, आ, सूरज जी के छोटे भाई हैं रजत बड़जात्या ji, unfortunately he is not he is no more.
हम्म जी।
तो उस वक्त रजत बड़जात्या जी ने मुझे कहा कि sandesh, हम एक और एल्बम प्लान करते हैं आपके साथ। तो वो एल्बम हमने किया शुभा मुदगल जी के साथ। शुभा मुदगल तो, और उसका जो गाना प्यार
हाँ, प्यार के गीत सुना जा रे तू आ जा रे, राइट, बहुत ही सुपर हिट था ये।
जी, तो उसमें एक और सॉन्ग था रंगीलो मारो ढोलना।
हज़ार एक में एक और फिल्म थी जो रिलीज होने वाली थी के थ्री जी से पहले, लेकिन वो हुई बाद में। तो आपको महसूस हो रहा है कि आप बहुत खुशनसीब रहे हैं कि पहला ही जो फिल्म का इतना बड़ा गाना और इतनी बड़ी फिल्म और उसका वो गाना जो जिसकी धुन आपके पास बहुत पहले से थी और आपके दोस्त ने ही उसे लिखा था, अनिल पांडे ने, रूममेट जो रहे आपके, आपको लगता है बड़े खुशनसीब रहे, अच्छा हुआ कि के थ्री जी आपकी पहली रिलीज बन गई और नहीं तो शायद कुछ चीज़ें अलग होती। What do you think, आपको लगता है कि yeah you are you are very fortunate enough?
Sheeba ji, मैं शायद इस वक्त इस बात का जवाब दे पाऊंगा, अभी से दस साल पहले इस बात का जवाब नहीं दे पाता।
<laughs>
मुझे ऐसा लगता है कि सब कुछ आ, पहले से प्लान है।
हाँ
आपकी आपकी मोहब्बत, आपकी शिद्दत कितनी है आपके फन के लिए, आपके काम के लिए, कितनी ईमानदारी से करते हैं।
हाँ।
गॉड, ऊपर वाला खुदा, हम ईश्वर, जो भी हम जिसको जिस भी नाम से बुलाते हैं, वो हमारे लिए सब कुछ तय करके रखता है हमारी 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 मोहब्बत के हिसाब से कि हम कितने शिद्दत और कितने ईमानदारी से इसमें काम में लगते हैं।
हम्म हम्म जी।
तो मैंने जब भी कभी मैंने थोड़ी सी कुछ गलती की, जब भी मैंने संगीत को वक्त नहीं दिया, मुझे इमीडिएटली रिजल्ट मिला, मेरा गाना अच्छा नहीं बना। लेकिन जब भी मैंने बहुत बहुत मोहब्बत से काम किया ना, उसका रिजल्ट अक्सर अच्छा हुआ है।
ओके। हाँ, बीच में जो कुछ फिल्में आपकी फ्लॉप रही उसमें आ, आपकी ही कहीं ना कहीं कमी पेशी थी, किसी और की नहीं थी। आप इस बात को एक्सेप्ट करते हैं?
हंड्रेड परसेंट की गलती थी इसमें। और कि शायद फोकस कभी-कभी क्या होता है, हम लोग भी सीख रहे होते हैं, हमें भी जिंदगी में बहुत सारी चीजें आकर्षित करती हैं अपनी तरफ, और कभी-कभी हम अपना फोकस शिफ्ट कर देते हैं।
हम्म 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 चमेली फिल्म की बात करें, बॉलीवुड का one of the best song तसव्वुर किया जाता है, one of the best rain songs में आता है। ये धुन क्या आपके पास थी या फिर सिचुएशन आपको समझाएगी उसके लिए, उसके बाद आपने धुन तरतीब दी, क्या था इसका सिनेरियो?
तो जब चमेली फिल्म ऑफर हुई, चमेली का ये रेन सॉन्ग था, तो मुझे ठीक से याद नहीं, लेकिन हाँ कुछ मेरे पास था जो जिसको मैंने उसको डेवलप किया उस आइडिया को, और वो आइडिया फिर इरशाद कामिल जी ने उस पर बोल लिखे, तो वो सडनली कुछ ट्रांसफॉर्म हो गया।
हम्म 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 इरशाद कामिल साहब के साथ आपकी तो जोड़ी बहुत जम के आगे बढ़ी, फिर बहुत ही अच्छा राब्ता, बहुत ही अच्छा तालमेल आप दोनों का बिठा, हिस्ट्री है आप दोनों की।
आपको हिस्ट्री भी है, और वो इरशाद जी की पहली फिल्म थी चमेली।
हाँ हाँ,
चमेली पहली फिल्म थी जो रिलीज हुई, और तो उनके साथ मेरा काफी शुरुआत, उनके शुरुआती दौर से ही मेरा उनके साथ you know मतलब जब वो मिलना जुलना और जी नहीं, मैं जानता नहीं था।
हाँ, मिलना जुलना था। आप उन्हें पहले जानते थे? ओके।
जब मैं केतरी जी कर रहा था उस दौरान वो मिले थे एक बार मुझे, और तो फिर हम उस वक्त सोचा ना था फिल्म की प्लानिंग कर रहे थे, तो मैंने इम्तियाज
हम्म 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 ओहो, सोचा ना था, my God. अभी मैं आपको काटूंगी। सोचा ना था का म्यूजिक बिल्कुल अलग था और आपने खुद अपनी आवाज गानों में दी थी। पाकीज़गी से कोई म्यूजिक तरतीब दिया जाता है ना, उसका एक मिश्रण था ये, इसमें सब कुछ था, इसमें रूमानी जज्बात थे, इसमें भावनाएं थी। सोचा ना था पे जब आप काम कर रहे थे तो आप और इरशाद कामिल साहब ने कितना वक्त लगा दिया, सारे गाने किस तरह से हुए ये?
जी सोचा
क्या हर एक स्टिंग में आप दोनों एक साथ बैठा करते थे?
इरशाद जी एक्चुअली मैं उनको मैजिशियन समझता हूँ, वो इतने खूबसूरत मेरे पसंदीदा शायर हैं मेरे आज के युग के।
जादूगर। हम्म
तब मेरी मुलाकात नई नहीं हुई थी इरशाद जी से इस फिल्म के दौरान, और उन्होंने जब एक के बाद एक गीत लिखना शुरू किया तो मैं और इम्तियाज़ दोनों ही इतने सरप्राइज थे कि क्योंकि हम मैं साहिर साहब का बहुत बड़ा फैन रहा हूँ, तो मुझे उनमें उनमें वो झलक दिखाई दे रही थी उस वक्त।
हम्म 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 ओ क्या बात। ओ
मुझे लगा, मैंने मैं उनको बोलता भी था कि, तो वो काफ़ी मॉडेस्ट हैं, तो वो थोड़े कहते थे नहीं नहीं sandesh भाई ऐसा नहीं है, आप कुछ मेरी ज़्यादा तारीफ करते हैं।
<laughs>
हाँ। <laughs> तो उनके साथ बहुत एक्चुअली मैं, इम्तियाज़ और इरशाद कामिल, हम हाँ हम तीनों बहुत अच्छे दोस्त भी हैं और इम्तियाज़ हमें बहुत इंस्पायर करते हैं।
अच्छा, हम्म
इम्तियाज़ को खुद को बहुत समझ है पोइट्री की, उन्होंने बहुत पढ़ा है, शायरी बहुत पढ़ी है, तो वो शायद उस वजह से वो
जी समझते हैं।
एक अच्छी अच्छी टीम होने से आपका खुद का काम बहुत अच्छा हो जाता है।
हम्म खुद का काम बहुत अच्छा होता है। अब हम थोड़ा सा विराम लेते हैं, हम थोड़ा सा ब्रेक ले लेते हैं अभी sandesh जी, उसके बाद कुछ और म्यूजिकल बातें आपसे होंगी और कुछ ऐसी बातें भी आपसे होंगी जो आपने अभी तक किसी से नहीं जाहिर की हैं, जो आप दिल में ही दाबे रखते हैं, क्योंकि मेरे हिसाब से आप बहुत कम बोलते हैं और दिल की बात जुबान पे नहीं लाते हैं। <laughs> कुछ मलाल, कुछ रंज इंडस्ट्री से रहा, अपने काम को लेकर आ, उस बारे में हम बात करेंगे, but right after the short break, stay tuned. Break के पार आप सभी का तहे दिल से इस्तकबाल है, स्वागत है आप ही के चाहिए प्रोग्राम दिल से लाइव में, जिसमें होता है दिल से दिल का राब्ता, कई बातों का खुलासा। आज जिस शख्स से हम आपकी गुफ्तगू करा रहे हैं वो है हमारी इंडस्ट्री की बहुत ही बेहतरीन मेलोडियस संगीतकार और गायक भी, जिनका नाम है sandesh shandilya. जब we met की बात हो रही थी और जब we met का एक ही गाना आपने कंपोज किया, जबकि मुझे लगता है उस फिल्म के दूसरे गाने भी आपको ऑफर हुए थे। इसके अलावा संजय लीला भंसाली की हम दिल दे चुके सनम और एक और फिल्म कल हो ना हो, वो भी आपको ऑफर हुई थी, लेकिन आपने मना किया। क्या आपको रंज है, अफसोस है इस बात का कि कुछ अच्छे प्रोजेक्ट्स को आपने मना किया, या उस वक्त आपको लग रहा था कि नहीं मैं ठीक हूँ, ओके अगर मैं नो कहता हूँ तो?
हाँ, वो होता है कभी-कभी ज़िंदगी में आप फैसले लेते हैं अपनी समझ से और अल्टीमेटली सब अच्छा ही होता है।
Ultimately you are so positive, आप इतने पॉजिटिव रहे हमेशा, इसी वजह से इतना लंबा करियर आपका है और इतने बेहतरीन नगमे। खैर कहते हैं कि आप बहुत अंडररेटेड है, लेकिन मैं आपको अंडररेटेड नहीं मानती हूँ। क्यों? क्योंकि आपने अपने करियर में, जैसे अगर हम पिया बसंती की बात करें, उसको भी बीस साल हो गए कंप्लीट। अभी उसके बाद आपने एक और एल्बम पिया बसंती नाम का रिलीज़ किया, लेकिन उसे उतनी सराहना नहीं मिली। क्या आपको उसका थोड़ा अफसोस हुआ?
जी, वो एल्बम हम लोगों ने पिया बसंती के तुरंत बाद किया था और लेकिन वो रिलीज़ होने में बहुत लेट हो गया।
हम्म हम्म।
वो दस साल के बाद, दस साल तक रिलीज़ नहीं हुआ।
ओ।
और तो वो उसका मुझे अफ़सोस था क्योंकि वो रिलीज़ नहीं हुआ। तो अम, जब अ, एक वक़्त के साथ वो उम, हर एक म्यूज़िक का ना एक टाइम होता है उसके रिकॉर्डिंग के बाद, क्योंकि एवरीडे साउंड चेंज होता है, एवरीडे स्टाइल चेंज होता है।
हम्म।
अ, तो वो बहुत लेट हो गया था। ये एक और फ़िल्म थी रंग रसिया, उसके साथ भी ऐसा वो भी दस वो भी दस साल लेट हो गई फ़िल्म।
रंग रसिया। जी।
अ, उसका मुझे अ, बहुत ज़्यादा अफ़सोस रहा है क्योंकि उम, मुझे लग रहा था अगर वो दस साल पहले उसका म्यूज़िक आया होता तो अ, बात अलग थी, क्योंकि फिर दस साल बाद होता तो पूरा एक डिकेड चेंज हो जाता है, ऐसा म्यूज़िक थोड़ा ओल्ड लग पुराना लगने लगता है।
हम्म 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 बिल्कुल सही कह रहे हो आप। खैर ये सारी चीज़ें तो होती रहती हैं, आपके साथ नहीं हुई, इंडस्ट्री में बहुत लोगों के साथ ऐसा होता है, क्योंकि एक फिल्म के पीछे बहुत सारे लोग जुड़े हुए होते हैं, तो हर एक को अपने अपने एतबार से देखना होता है, तो उसमें इंसान को कभी भी नेगेटिव नहीं सोचना चाहिए।
जी।
You are very positive और आप पॉजिटिव ही सोचते हैं और आपका काम बोलता है। आगे अगर फिल्मों की अगर हम बात करें तो आज तक कभी कोई ऐसी फिल्म आपको मिली जो आपने की लेकिन वो डिब्बा बंद हो गई, आप बहुत खुश थे उसके म्यूजिक से, लेकिन फाइनली वो रिलीज ही नहीं हो पाई, ऐसा कुछ है आपके साथ आपकी लाइफ में पेश आया?
ऐसी ऐसी कई सारी फ़िल्में हैं जो डिब्बा बंद हो गई हैं, उनके बारे में बात करके कुछ फ़ायदा नहीं है। जैसे आपने कहा पास्ट जाने दीजिए।
हाँ। <laughs>
अ अ, एक फ़िल्म थी जिसका मुझे बहुत अफ़सोस हुआ है रिसेंटली, हाल ही में विधु विनोद चोपड़ा जी की एक फ़िल्म है शिकारा।
शिकारा, my God, मैं बस उसी फिल्म की बात करने वाली थी, शिकारा। लेकिन उस फिल्म का म्यूजिक तो बहुत अच्छा है मेरे हिसाब से, तो बहुत ही खूबसूरत।
लोगों ने सुना नहीं, लोगों ने फ़िल्म देखी नहीं, तो उम, वो उस वजह से शायद वो म्यूज़िक लोगों के सामने नहीं आया।
इसका बैकड्रॉप कश्मीरी था, आपको म्यूजिक भी उसी हिसाब से तरतीब देना था, तो क्या आपने विजिट किया कश्मीर? क्या आपने वहाँ के इंस्ट्रूमेंट्स जो है उनका भी प्रयोग किया है इस फिल्म में?
जी, उसमें वहाँ के इंस्ट्रूमेंट्स का प्रयोग किया है, संतूर का, एक दुम्बक जो वहाँ पे का एक रिदम इंस्ट्रूमेंट होता है, उसका किया था।
हम्म एक और फिल्म लव you mister कलाकार, उस फिल्म के गाने भी बहुत ही अच्छे रहे, बहुत ही मेलोडियस रहे।
जी।
क्या आपको उस फिल्म का भी रंज रहा, मलाल रहा? या तुम मिलो तो सही फिल्म, और भी कई सारी फिल्में हैं जिनका म्यूजिक बहुत ही खूबसूरत है, लाजवाब है, क्या उस बात का भी आपको मलाल रहा?
जी, मुझे मलाल उस वक्त थोड़ा लगता है कि गाने नहीं चले या फिल्म नहीं चली, बट जब एक बार आपके साथ कोई घटना हो जाती है, जब जब, जब कभी-कभी अक्सर होता रहता है, तो हमें आदत हो जाती है और, और, और हम अपने सीनियर कलाकारों को भी देखते हैं कि ये सभी के साथ हुआ है।
हम्म
तो ये कोई ऐसी नई बात नहीं है जो <clears throat> जो सिर्फ आपके साथ हो रही है।
या
Excuse me. तो ये actually it's a part of our life, part of our profession.
right या कोई मलाल नहीं।
तो एक्सेप्ट।
जैसे अगर मैं बात करूं क्या दिल्ली क्या लाहौर की, तकसीम हिंद के बाद का दौर था वो, गुलजार साहब ने गीत लिखे थे।
जी
नाइनटीन फोर्टी एट के बाद क्या हुआ, कई सारे जज्बात थे, एहसासात थे जो बिखरे थे, उनको समेटना था, आपको अपने संगीत के जरिए भी दिखाना था।
जी।
आपको बहुत ही खूबसूरत मौका मिला उस फिल्म में संगीत तरतीब देने का। आपको यहाँ पे क्या रंज और मलाल रहा कि भाई उस फिल्म का संगीत जो है वो लोगों को पसंद आना चाहिए क्योंकि कुछ हटके था?
देखिए क्या होता है, अगर पसंद नहीं आता तो लाइफ में उतना सोचने का वक्त नहीं है ना, हम लोग फिर आगे बढ़ जाते हैं।
<laughs> राइट।
<laughs> क्योंकि गुलजार साहब के साथ मैं आपको बताऊं, मेरा जब मैं जब से बॉम्बे आया था, मेरा मेरा ड्रीम था मैं गुलजार साहब के साथ काम कर सकूं, क्या ऐसा हो कि उनकी नज़र में आ सकूं, उनसे मिल सकूं, ऐसा होता रहा। और एक एक बार क्या हुआ कि एक फिल्म मैं कर रहा था, दो पैसे की धूप चार आने की बारिश, उसकी डायरेक्टर हैं दीप्ति नवल।
हाँ। हम्म
तो दीप्ति नवल जी जो है, बहुत आप सभी जानते हैं, हमारी इंडस्ट्री की बहुत ही बेहतरीन एक्ट्रेस हैं।
हम्म
तो उनकी एज ए डायरेक्टर पहली फिल्म थी, तो उस फिल्म के सभी गाने इरशाद कामिल जी ने लिखे।
हम्म
सिर्फ वो उसका टाइटल सॉन्ग वो चाहती थी गुलजार साहब लिखें, और उन्होंने गुलजार साहब को स्पेशली जाके कहा कि प्लीज आप मेरी, आपके पास इतना वक्त नहीं होगा, लेकिन एक एक टाइटल सॉन्ग आप लिख दीजिए।
हम्म हम्म
एक टाइटल सॉन्ग की वजह से वो इस, उस बहाने से मेरी मुलाकात गुलजार साहब के साथ हुई।
ओह, क्या बात।
और हाँ, तो मैं ये बताना चाहूंगा आपको उनकी एक किस्सा उनके साथ का।
हाँ जरूर।
मैंने सोचा कि आज ये मतलब मैं उनको ना, मतलब हमारी इंडस्ट्री के, हमारी म्यूजिक इंडस्ट्री के बहुत बड़े <clears throat> कलाकार हैं, बहुत बड़े इंसान हैं, हम वो इंस्टीट्यूट हैं अपने आप में।
हाँ।
तो मैं चाहता था कि कुछ ऐसा हो कि इनको मैं खुश कर सकूं। तो मैंने बहुत मेहनत से उस गीत को जो उन्होंने लिखा था, उसमें मैंने बहुत मेहनत की और उसको बनाया।
हम्म हम्म हम्म
और जब फिल्म का ट्रायल हुआ तो फिल्म देखने आए, उन्होंने वो गीत सुना पर्दे पे, और उन्होंने मुझे कहा कि बच्चों, उन्होंने मेरी तारीफ की, तो मुझे लगा मेरे को बहुत बड़ा कोई अवार्ड मिला है।
हम्म हाँ।
उसके बाद एक फिल्म थी दस तोला, उसके बाद एक डायरेक्टर ने मुझे फोन किया और मुझे कहा कि मेरा नाम अजय अजय है, अजय वर्मा है और मैं एक फिल्म कर रहा हूँ जिसके गीत गुलजार साहब लिख रहे हैं, गुलजार साहब चाहते हैं कि आप उसका म्यूजिक करें।
हाँ। वाह।
तो ये ये मेरे, मेरे मतलब मैं उस वक्त हवा में उड़ रहा था, मुझे लगा कि मेरी अब तक की सारी मेहनत सफल हो गई।
<laughs>
और फिर वो फिल्म की, उसके बाद फिर हमने तीसरी फिल्म की क्या दिल्ली क्या लाहौर साथ में।
जी जी राइट
तो दुख ये क्या दिल्ली क्या लाहौर का ये दुख रहा कि गुलजार साहब ने इतने खूबसूरत गीत लिखे हैं कि गुलजार साहब हर फिल्म में उतना ही कमाल करते हैं, मतलब उनका उनका कमाल कुछ, उनका मैजिक कम नहीं होता।
जी। जादुई लिरिसिस्ट है, नगमा निगार है, और एक जादुई नगमा निगार के साथ, गीतकार के साथ एक जादुई संगीतकार जुड़ जाए तो सोने पे सुहागा होता है।
जी।
इंडस्ट्री में दोस्ती की अगर हम बात करें तो do you feel कि सरसरी होती है यहाँ दोस्ती? रफ़ीकों में, रकीबों में कौन आपकी ज़िंदगी में बहुत ही अहमियत का हामिल रहा?
ये आपने इतना खूबसूरत सवाल पूछा है और ये मैं जवाब इसका बिल्कुल देने वाला हूँ और ये जवाब बहुत लोगों के काम आएगा। हम सब लोग अपने फन को जब मोहब्बत करते हैं तो बेसिकली वो हमारी हमारी महबूबा है, वो हमारा फन, और उसकी तलाश में हम लोग अपना अपना गांव, अपना घर, अपना शहर छोड़ के बॉम्बे आते हैं और हम सभी एक ही कश्ती में सवार होते हैं, एक ही जगह पे होते हैं बॉम्बे में, जहाँ चाहे डायरेक्टर हो, म्यूजिक डायरेक्टर हो, लिरिक्स राइटर हो, एक्टर हो, और हमको अपनी महबूबा तक पहुंचना होता है, हमको अपनी महबूबा को खुश करना होता है। जो हमारी महबूबा तक हमें पहुंचाने के लिए हमारी मदद करता है, हमें इंस्पायर करता है, हमारे साथ चलता है, वो हमारा दोस्त है। कभी-कभी क्या होता है कि एक डायरेक्टर और एक म्यूजिक डायरेक्टर, उन्होंने एक फिल्म साथ में की, वो दोनों दोस्त हो गए, बहुत जिगरी दोस्त हो गए, हो ही जाते हैं क्योंकि जब साथ आप उठते बैठते हैं।
हम्म
एक लिरिक्स राइटर, तीन लोग आप दोस्त हो गए मान लीजिए। अब उसमें से एक बंदा कोई भी अपने काम से थोड़ी सी बेईमानी करना शुरू कर दे या अपना फोकस शिफ्ट कर दे, तो बाकी लोग उस लाश को उठा के क्यों चले, क्योंकि उनको तो पहुंचना है ना।
हम्म ओ राइट
और अग, और वो शख्स फिर बोलता है कि मुझे आपने जो है, मेरा दोस्त नहीं रहा, वो मेरे साथ काम नहीं करता।
ओ
वो कभी ये नहीं कहेगा कि गलती मेरी है, मैं उस लायक नहीं था, अभी हर एक को अपनी मंजिल पे पहुंचना है।
हम्म
तो एक अगर स्लो हो जाता है तो फिर उसको छोड़ देना ही मुनासिब है। और कभी-कभी ऐसा भी होता है कि आपकी गलती नहीं भी होती, लेकिन आपकी टीम को कुछ और तलाश होती है।
हम्म हम्म
मैं एक और बात मानता हूँ कि सबकी माओ ने दुआएं मांगी अपने बच्चों के लिए, तो दूसरे लोगों को कैसे ब्रेक मिलेगा जब तक आपको थोड़े टाइम के लिए ना छोड़ा जाए या हमेशा के लिए ना छोड़ा जाए।
<laughs> जी। मतलब आप हर वे में ये सोचते हैं कि you need to be positive in any kind of situation.
औरों को भी
जिंदगी कहीं भी, भी आपको लेके जाए, आप बस अपनी मेहनत करते जाओ और जो भी बुरा आपकी लाइफ में होता है उसको बिल्कुल याद ना करो, उससे सीखते जाओ और आगे बढ़ते जाओ।
आप बताइए।
सो, आपका बहुत ही अच्छा फलसफा है लाइफ को जीने का।
यही बात नहीं, उसमें हम हमारा काम और बेहतर होता है, उसमें हम अ, पहले से बेहतर कर पाते हैं।
जी
तो जैसे मैंने आपको कहा कि इसमें रकीब कोई भी नहीं है, रकीब एक्चुअली कोई नहीं है, रकीब आप खुद हैं।
हाँ।
या फिर वक्त आपको उस वक्त एक पॉज देके कुछ सिखाना चाहता है कि थोड़ा ठहर जाओ। जैसे अभी कोविड में सबको ठहरा दिया, एक साल का सबको बोले आप रुक, सब लोग रुक जाइए जरा, हम एक काम करते हैं, रीसेट बटन ऑन करते हैं, फिर से चलेंगे सब लोग।
हाँ, सही, ट्रू, सही।
<laughs> तो ये रीसेट।
बट सिखा दिया, हाँ, इस कोविड ने भी बहुत कुछ सिखा दिया सबको। और आप में ऑलरेडी ठहराव था और ठहराव के साथ आप काम कर रहे हो और बहुत ही अच्छा आप काम कर रहे हो। मैं तो चाहती हूँ कि आगे जाके आप बहुत ही बेहतरीन और भी संगीत हमें दें, हिट से हिट संगीत हमें दें। और जिस तरह से आपके इस वक्त के विचार है, जो आप कह रहे हो कि अगर इंडस्ट्री में आपको जीना है, सफल बनना है, तो ठहराव के साथ चलना ही बेहतर है। और जो भी लोग आपको बुरे मिलते हैं उनको बुरा ना समझकर आगे बढ़ते जाइए। बस आप ही को अपने आप को ही <laughs> रफ़ीक और रकीब दोनों समझ के आगे बढ़ो, फायदे में रहोगे। बहुत बहुत शुक्रिया आपका, आप दिल से में हमारे आए और आपने दिल से अपनी सारी बातें की। चाहते तो हम थे और भी इसे आगे बढ़ाएं, लेकिन वक्त इजाज़त नहीं दे रहा है। पर दिल से आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thanks a lot Sandesh ji.
Sheeba ji thank you, मुझे बहुत अच्छा लगा आप जिस तरह से बात करती हैं, इतनी पॉजिटिव हैं, इतनी खुश होके बात करती हैं, इतना अच्छा लगता है।
<laughs> Thanks, बहुत बहुत शुक्रिया।
Thank you so
Take care, be happy always and keep smiling.
much. नमस्ते।
धन्यवाद, टेक केयर। मैं उम्मीद करती हूँ आपको आज का प्रोग्राम दिल से सैटरडे स्पेशल sandesh shandilya के साथ बेहद पसंद आ गया होगा। उन्होंने भी आपके सामने पॉजिटिव ख्यालात रखे कि लाइफ में अगर कुछ करना है तो आपको अपने हौसले और अपनी हिम्मत को, अपनी उम्मीद को तोड़ना नहीं है, आपको सिर्फ आगे बढ़ते रहना है। इन्हीं पॉजिटिव विचारों के साथ आज के प्रोग्राम से इजाजत। You guys take care of yourself, be happy always, क्योंकि मुस्कुराते चेहरे सुपर ऑसम लगते हैं। मिलेंगे कल नए अवतार में। Till then, sayonara, take care.